तो जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों यहाँ पर काफी सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं जब भी हम एसएसबी ट्रेड्समैन का Trade Test और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का वीडियो बनाते हैं तो स्टूडेंट के द्वारा बस एक ही कमेंट आता है कि गुरुजी मेरा 45 नंबर है, मेरा 50 नंबर है, मेरा 55 नंबर है, मेरा 60 नंबर है, मेरा 70 नंबर है, मेरा 80 नंबर है, क्या हमें फाइनल के लिए बुलाया जाएगा, क्या हमें मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, क्या हम फाइनल कर जाएंगे। तो आइए इस वीडियो में सारी चीजें हम आप लोगों को शॉर्ट तरीके से बताते हैं, साथ में अभी जो Trade Test चल रहा है उसका भी अपडेट आप लोगों को देते हैं। तो दोस्तों रही बात, सबसे पहले एक ही चीज जान लीजिए कि भाई Trade Test हो या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो, इस बार इतने अच्छे तरीके से हो रहा है कि स्टूडेंटों का कहना है कि भाई पिछले बार तो टाइम भी नहीं दिया जा रहा था कोई डॉक्यूमेंट में, लेकिन यहाँ पर कुछ स्टूडेंट का कहना है कि जैसे यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट हो गया और यहाँ पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट में तो टाइम नहीं मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट में टाइम दिया जा रहा है। समझ गए दोस्तों, कास्ट सर्टिफिकेट में टाइम दिया जा रहा है। यदि आपके पास जाति प्रमाण पत्र भारत सरकार का नहीं है तो आपको दोस्तों बनवाने का टाइम दिया जा रहा है। वैसे दोस्तों यहाँ पर जो बात करें, हमने आप लोगों को पहले भी बताया था और अब भी बताया था कि दोस्तों यहाँ पर 2022 का जितना भी डॉक्यूमेंट है, उदाहरण के लिए जैसे कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, इसके बाद आप लोगों को रेसिडेंटल सर्टिफिकेट हो गया और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। हम बार-बार आप लोगों से बता रहे हैं कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यदि आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यदि आप 2024 का बनवा के लेके जा रहे हैं तो भाई रिजेक्ट होने से कोई नहीं बचाएगा। इसके बाद 2023 का बनवा के ले जा रहे हैं तो रिजेक्ट होने से आपको कोई नहीं बचाएगा। हमने बार-बार आप लोगों को बताया है, समझ गए दोस्तों। आप लोगों को हम बार-बार वीडियो बनाकर बताते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो इग्नोर करते हैं, अरे जाने दो यार, लेकिन वही स्टूडेंट अब परेशान है। समझ गए दोस्तों। तो आप लोगों की बात रही, तो रहे बात दोस्तों रेसिडेंटल सर्टिफिकेट का, तो रेसिडेंटल सर्टिफिकेट भी आप लोगों को भर्ती से पहले का होना चाहिए और कास्ट सर्टिफिकेट जो यहाँ पर भी मांगा जा रहा है वह भी भर्ती से पहले का होना चाहिए। समझ गए दोस्तों, भर्ती से पहले का होना चाहिए। यदि नहीं है भर्ती से पहले का तो आपको क्या कर रहा, क्या किया जा रहा है, आपके राज्य सरकार का सर्टिफिकेट लिया जा रहा है और साथ में जो न्यू आप लोगों का सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट है वह भी लिया जाए। तो कुछ अभ्यर्थियों को यहाँ पर समय भी मिल रहा है, लेकिन हम आपसे एक ही रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आपको यदि आपके पास समय है कास्ट सर्टिफिकेट बनवाने का तो बनवा लीजिए, डिस्ट्रिक्ट से बनता है, समझ गए दोस्तों, अपना समय खराब ना करें। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट 2023 से पहले का होना चाहिए, समझ लीजिए। यदि आपके पास 18 से लेकर 20 का है बहुत अच्छा है, 16 से लेकर 18 का है बहुत अच्छा है, समझ गए। यदि समझ लीजिए 22 2022 तक से बाद, मतलब 2022 से पहले का आपके पास है, 2022 तक भी है तो बहुत अच्छा है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, आप रिजेक्ट नहीं किए जाएंगे। रही बात Trade Test का, तो Trade Test बहुत अच्छे तरीके से हो रहा है। बता दें कि Trade Test आप लोगों को 50 मार्क का हो रहा है, 25 मार्क प्रैक्टिकल है, 25 मार्क पूछा जा रहा है, समझ गए दोस्तों। और ये जो नंबर है ये आपके फाइनल से नहीं लगेगा, ये आपके फाइनल से नहीं लगेगा, इतना आप लोग समझ गए। रही बात Trade Test का, तो दोस्तों डेली 50 बंदे बुलाए जा रहे हैं, कभी 35 जाते हैं, कभी 40 जाते हैं, कभी 20-35 जाते हैं, इस तरह से स्टूडेंट पहुंच रहे हैं सेंटर पर, समझ गए दोस्तों। जो 50 में से 50 बच्चे कहीं पर नहीं पहुंच रहे हैं, बस 50 से 40, 45, 45 से नीचे ही बच्चे पहुंच रहे हैं। और डेली के यदि रिजेक्ट होने की हम बात करें तो एक सेंटर से 2 से 3 बंदे रिजेक्ट होते हैं, एक दो Trade Test में, दो तीन डॉक्यूमेंट में, समझ गए। तो यहाँ पर रिजेक्ट भी इस बार बहुत कम हो रहा है, समझ गए। तो अब चलिए आते हैं हम।
हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं NCC भर्ती परीक्षा 2024 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की सबसे बेस्ट बुक है। राष्ट्रीय कैडेट कोर भर्ती परीक्षा ग्रुप ए बी सी परीक्षा हेतु NCC कैडेट्स के लिए सबसे बेस्ट बुक है चक्षु प्रकाशन की। दोस्तों इस बुक में आप लोगों को 100% न्यू सिलेबस पर आधारित 550 महत्वपूर्ण प्रश्न NCC UGC द्वारा निर्धारित नई शिक्षा नीति के तहत सिलेबस दिया गया है। दोस्तों इस बुक के साथ इनकी NCC की ऑब्जेक्टिव सामान्य अध्ययन की बुक आती है, जिसे पढ़कर आप अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बुक और ये ऑब्जेक्टिव बुक लेना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे DESCRIPTION में लिंक है, फटाफट जाइए, लिंक पर क्लिक करके इस बुक को online purchase.
Finally cut off पर कि भाई कट ऑफ का क्या माजरा है, कट ऑफ का क्या माजरा है, हमारा जो फाइनल कट ऑफ है वह कितना जाएगा, 10 प्लस जाएगा, 15 प्लस जाएगा, या 20 प्लस जाएगा, या 5 प्लस जाएगा, क्या जाएगा हमारा फाइनल। तो सबसे पहले यहाँ पर एक चीज जान लीजिए कि दोस्तों विद्यार्थी जो है 13,560 अभ्यर्थियों को यहाँ पर शॉर्टलिस्टेड किया गया, लेकिन दोस्तों यहाँ पर इतना अभ्यर्थी कंप्लीट हुआ नहीं, 13,560 अभ्यर्थी कंप्लीट फाइन शॉर्टलिस्टेड हुआ नहीं। जो अभ्यर्थी ने बताया था कि हम 20 गुना, 10 गुना, 20 गुना अभ्यर्थी को शॉर्ट लिस्टेड करेंगे, वह यहाँ पर उतना अभ्यर्थी आया ही नहीं, समझ गए। तो इतना अभ्यर्थी यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड हुआ नहीं। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे इतना अभ्यर्थी नहीं आने का मेन कारण, जो अभ्यर्थी फिजिकल में भी नहीं पहुंच रहा था। रही बात कि भाई जाएगा कितना कट ऑफ, तो आप लोग देखे होंगे दोस्तों यहाँ पर Trade Test और डीवी के लिए कितना कम कट ऑफ गया है, समझ गए दोस्तों। अब रही बात कि कितना फाइनल में, तो दोस्तों अभी आप लोगों को यहाँ पर पहला कट ऑफ लग चुका है। अब यहाँ पर आप लोगों को दूसरा कट ऑफ लगेगा मेडिकल के लिए और तीसरा कट ऑफ लगेगा फाइनल के लिए, समझ गए दोस्तों। तो यहाँ पर अभी आप लोगों को जो कट ऑफ लगने वाला है वह किसके लिए, अब इस Trade Test और डॉक्यूमेंट में मान के चलिए यदि तेरह हजार बच्चे पास हुए, तेरह हजार बच्चे को बुलाया गया था, मान के चलिए यदि यहाँ पर दस हजार बच्चे ही पास होते हैं या पाँच हजार बच्चे पास होते हैं तो पाँच हजार बच्चों को फिर से कट ऑफ लगाया जाएगा। किसके लिए, तो मेडिकल के लिए। एक बार और आपको कट ऑफ से गुजरना है मेडिकल के लिए। मेडिकल के लिए ज्यादा नहीं, एक बात याद रखिएगा, मेडिकल के लिए पांच से छह नंबर प्लस जाएगा कट ऑफ, समझ गए, पांच प्लस, पांच प्लस कट ऑफ जाएगा, पांच से दो, एक दो नंबर, मतलब कि पांच छह, यदि ज्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा। यदि आपको लग रहा है कि मेडिकल के लिए दस से पंद्रह जाएगा, नहीं, समझ गए दोस्तों। यदि आपका कुल नंबर, यदि आपका कुल नंबर मान के चलिए सत्तर है, सत्तर है, यदि पैंतालीस आपका कट ऑफ है तो समझ लीजिए आपका पचपन मेडिकल के लिए होगा, मेडिकल के लिए होगा तो पांच से छह नंबर, पांच से छह नंबर, सात नंबर, और जो यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी है, समझ गए, जो यूआर कैटेगरी है उसका भाई थोड़ा सा कट ऑफ जो है दस प्लस जा सकता है, दस मेडिकल के लिए। लेकिन जो एससी कैटेगरी है, जो एसटी कैटेगरी है और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है उसका भाई पांच प्लस नंबर जाएगा किसके लिए, मेडिकल के लिए। रही बात फाइनल कट ऑफ में क्या जाएगा, तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें कि फाइनल कट ऑफ, देखिए दोस्तों हम आप लोगों को एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ दिखा रहे हैं, ऐसा नहीं हम कंप्लीट नहीं बता रहे हैं, हो सकता है दो चार नंबर ज्यादा जाए, दो चार नंबर कम जाए, उदाहरण के लिए हम बता रहे हैं, समझ लिए, आप लोग परेशान मत होइएगा। इसके बाद रही बात फाइनल का, तो दोस्तों फाइनल में जो है दस प्लस कट ऑफ, दस प्लस कट ऑफ जाएगा, इससे समझ लीजिए दो नंबर कम या दो नंबर ज्यादा, लेकिन यहाँ पर पंद्रह से प्लस बीस नंबर कट ऑफ इस बार नहीं जाने का अनुमान है, समझ गए दोस्तों, पंद्रह से बीस प्लस कट ऑफ जाने का इस बार नहीं अनुमान है, दस प्लस कट ऑफ जा सकता है, दस से पंद्रह तक जा सकता है, लेकिन पंद्रह से ऊपर इस बार कट ऑफ नहीं जाएगा फाइनल के लिए, इससे कम भी जा सकता है, लेकिन हम आप लोगों को एक उदाहरण के तरीके में बता रहे हैं, तो आप लोगों को घबराना नहीं है।
आपका कितना भी नंबर हो, चाहे आपका 50 नंबर हो और 45 पे आपको Trade Test और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया हो, फिर भी आप जाइए। बहुत सारे स्टूडेंट ये करते हैं कि अरे यार हम नहीं जाएंगे, मेरा इतना कम नंबर है, मेरा ये है, मेरा वो है, तो घबराने की नहीं बात है, जाइए, जो होगा देखा जाएगा। फाइनल के लिए 15 से आगे नंबर नहीं जाएगा, 15 से नीचे ही रखा जाएगा, क्योंकि अभ्यर्थी कम है और अभ्यर्थी भी पहुंच रहे हैं कम, समझ गए दोस्तों। तो इसीलिए तैयारी में लगे रहिए। फाइनल कट ऑफ कुछ भी जाए, यदि आप शॉर्ट लिस्टेड हो गए हैं Trade Test और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तो जाइए, जो फाइनल कट ऑफ जाना होगा वो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक।